हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। class-12 chemistry Ncert में Chapter-3 चल रहा है, रासायनिक बलगतिकी, Chemical Kinetics। और आज के इस लेक्चर में आप लोग सीखने वाले हो बच्चों, सक्रियण ऊर्जा किसे कहते हैं और देहली ऊर्जा किसे कहते हैं। साथ में हम सक्रियण ऊर्जा और देहली ऊर्जा में संबंध सीखेंगे, क्योंकि क्वेश्चन पूछा जाता है बच्चों, सीधा क्वेश्चन पूछेगा, सक्रियण ऊर्जा और देहली ऊर्जा में संबंध स्थापित कीजिए। जब आपसे बनेगा भैया तो आप बेहतर रूप से लिख पाओगे, यदि आपसे बनेगा ही नहीं तो कैसे लिख पाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों। यहाँ पर आपको थोड़ा सा कुछ बेसिक चीज़ें हम आपको समझाना चाहते हैं। जैसे रासायनिक अभिक्रिया होती है तो रासायनिक अभिक्रिया में होता है क्या बच्चों, अणु परमाणु आपस में क्या करते हैं, टक्कर करते हैं। जैसे रासायनिक अभिक्रिया में एक अभिकारक होता है, अभिकारक का मतलब होता है रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ। दो अभिकारक हैं, जब आपस में टक्कर करते हैं और टक्कर करने के बाद बच्चों ये उत्पाद में बदलते हैं, अर्थात उत्पाद का निर्माण करते हैं, जिसे हम संघट्ट का भी रूप देते हैं। ठीक है, यानी दो पदार्थ जब आपस में क्रिया करते हैं तो उनके अणुओं के बीच आपस में क्या होता है, संघट्ट होता है, मतलब टकराव होता है, और टकराव होने के बाद बच्चों हमें उत्पाद मिलता है। अब इस स्थिति में होता क्या है कि जैसे मान लीजिए कोई रासायनिक अभिक्रिया संपन्न हो रही है, ठीक है, तो अणुओं को एक निश्चित एनर्जी चाहिए होता है। जैसे आपको पढ़ने के लिए मन नहीं लग रहा होता है तो आपको एक एनर्जी चाहिए होता है किसी बाह्य व्यक्ति से। वो बाह्य व्यक्ति कौन हो सकता है, या तो आपका सहपा-, सहपाठी हो सकता है, या तो आपके गुरुजन हो सकते हैं, या तो आपके घर के पेरेंट्स हो सकते हैं, जो कि आपको मोटिवेट करें। तो हम कहते हैं कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया को संपन्न होने के लिए उन अणुओं को ऊर्जा चाहिए होता है और एक निश्चित सीमा होती है भाई कि इस सीमा में ही रासायनिक अभिक्रिया संपन्न होगी। उस सीमा को हम कहते हैं ऊर्जा अवरोध। किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक के लिए बोलते हैं ऊर्जा अवरोध। ऊर्जा अवरोध का मतलब एक ऊर्जा की एक निश्चित सीमा जिससे कम ऊर्जा होने पर रासायनिक अभिक्रिया संपन्न नहीं होती है, उसे हम बोलते हैं ऊर्जा अवरोध, जिसका दूसरा नाम देहली ऊर्जा के भी नाम से जानते हैं कि अणु को टोटल इतना ऊर्जा होना चाहिए अणु के पास, तभी वो रासायनिक अभिक्रिया संपन्न होगी, अन्यथा वो रासायनिक अभिक्रिया संपन्न नहीं होगी। उस ऊर्जा को बोलते हैं हम देहली ऊर्जा। जैसे आप बच्चों खाने की हैबिट में 10 रोटी की क्षमता रखते हैं, तो किसी व्यक्ति के पास जाएंगे तो मान लीजिए आपको 10 रोटी यदि मिल जाए तो आप परफेक्ट हो जाएंगे कि हम पूर्ण रूप से हमारा जितना आवश्यकता है उतना हमने प्राप्त कर लिया। ये 10 रोटी आपकी क्षमता है, मतलब किसी रासायनिक अभिक्रिया को संपन्न होने के लिए टोटल एनर्जी जो उसकी आवश्यक एनर्जी होती है वो देहली ऊर्जा कहलाती है। मतलब जिस ऊर्जा पे वो रासायनिक अभिक्रिया संपन्न हो जाता है उसे हम उसका देहली ऊर्जा कहते हैं।
अब बच्चों जैसे आपने कहा कि भाई हमारे पास 10 क्षमता है रोटी खाने के लिए, आपने कहीं गया, मान लीजिए मामा जी के गए आप, और आप जब घर से ही चलते हैं तो कुछ रोटियां घर से भी खा लिए, तो आपने मान लीजिए 4 रोटी घर से खा लिए, तो आपके पास भी कुछ ऊर्जा होगी, ठीक है, कि काहे कि भैया आप अपने घर से खा लिए हो। तो अणु ऐसे ही हर अणु परमाणु के पास कुछ ऊर्जा होती है। लेकिन अब आप जैसे ही मामा के घर गए तो आपके पास क्षमता कितना है, 10 रोटी खाने का, लेकिन आपने घर से कितना खा लिया है, 4 रोटी, तो अब कितना रोटी खाओगे, 6 रोटी खाओगे ना। लेकिन पूर्ण रूप से पेट भरने के लिए आपको कुछ ना कुछ आवश्यकता है कि नहीं है, तो भाई कुछ ना कुछ आवश्यकता है, वो आवश्यकता है 6 रोटी की। ऐसे ही हर अणु परमाणु के पास कुछ एनर्जी रहती है, वो अणु या परमाणु की औसत ऊर्जा होती है, यानी अभिकारक के पास कुछ ऊर्जा होती है, और भैया अभिक्रिया संपन्न होने के लिए कुछ एनर्जी और चाहिए होता है। तो जो ऊर्जा हम अलग से देते हैं किसी भी पदार्थ को रासायनिक अभिक्रिया में संपन्न कराने के लिए, अभिकारक को हम अलग से जो एनर्जी देते हैं, यानी एक न्यूनतम ऊर्जा दिया जाता है जिससे कि वो ऊर्जा अवरोध को पार कर जाए। ऊर्जा अवरोध मतलब जो आपके पेट भरने की क्षमता है ना, तो 10 रोटी की जो लिमिट है ना, पेट भर जाए। पेट कब भरता है, जब आप 10 रोटी खाते हो। तो भैया आपकी जो पेट भरने की क्षमता है उसकी लिमिट क्रॉस हो जाए तब तक हम ऊर्जा देंगे। भाई रोटी आपको कब तक मामा जी देंगे, जब तक कि आपका लिमिट क्रॉस ना हो जाए, भैया आपका पेट ना भर जाए। ऐसे ही पेट भरने वाला सिस्टम हमारा रासायनिक अभिक्रिया जब संपन्न ना हो जाए तो उसके उस ऊर्जा रेखा को हम ऊर्जा अवरोध कह देते हैं कि ये ऊर्जा अवरोध मतलब ये रोक कर रखा है, इससे कम ऊर्जा है तो फिर बच्चों रासायनिक अभिक्रिया संपन्न ही नहीं होगी, रासायनिक अभिक्रिया कभी संपन्न नहीं हो सकती है। इसलिए कहते हैं भाई साहब अभिक्रिया को संपन्न कराने के लिए कुछ ना कुछ तो उसके पास ऑलरेडी ऊर्जा है, लेकिन हम बाहर से भी उसको ऊर्जा देते हैं ताकि उसके अंदर की रासायनिक अभिक्रिया संपन्न हो सके। उसी ऊर्जा को कहते हैं सक्रियण ऊर्जा। मतलब किसी अणु परमाणु को सक्रिय अवस्था में बदलने के लिए जो हम बाहर से एनर्जी देते हैं बच्चे लोग, वो उसकी सक्रियण ऊर्जा कहलाती है। थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे कि ऊर्जा की वह न्यूनतम मात्रा जो अणुओं को ऊर्जा अवरोध को पार करने के लिए आवश्यक होती है, उसे हम बोलते हैं बच्चों सक्रियण ऊर्जा। ऊर्जा अवरोध कैसे आप समझोगे, जैसे मैं आपको इस डायग्राम के माध्यम से थोड़ा सा समझाता हूं, ये डायग्राम आप समझोगे तो क्लियर हो जाएगा। जैसा कि बच्चों आप लोग देख रहे हैं कि अभिकारक है, अभिकारक के पास कुछ ना कुछ एनर्जी है, डेल एच। क्या बच्चों, डेल एच एनर्जी है। अब इस अभिकारक को यहां तक ऊर्जा लेवल, ये मतलब एक निश्चित लिमिट है कि यहां तक ऊर्जा पहुंचेगी तभी बच्चों वो अभिक्रिया संपन्न हो पाएगी, अन्यथा संपन्न नहीं हो पाएगी। तो अभी यहां पे अभिकारक है, यहां से यहां तक जो डिस्टेंस यहां पे है तो ये बताता है कि अभिकारक के पास भी कुछ ऊर्जा है।
समझ रहे हैं ना बच्चों? मतलब ये यहाँ से यहाँ तक डेल एच है, मतलब अभिकारक के पास कुछ, कुछ एनर्जी है, इसलिए इसको मूल बिंदु में ना रखा गया कि जीरो नहीं रखा। यहाँ पे आपका जीरो जीरो है, मतलब अभिकारक की ऊर्जा, भाई ये ऊर्जा का रेखा है, देखो ना ऊर्जा का रेखा है, मतलब ऊर्जा का बढ़ता हुआ क्रम। तो थोड़ा सा इसको ऊपर ग्राफ में बनाया गया है। इसके पीछे का रीजन क्या है, क्योंकि अभिकारक के पास भी कुछ ना कुछ एनर्जी है, कुछ ना कुछ ऊर्जा है, तो इसको जीरो से स्टार्ट नहीं किया गया क्योंकि इसके पास ऊर्जा है और कुछ ऊर्जा है इसके पास, और हमें अभिकारक को किस ऊर्जा लेवल तक ले जाना, ये ऊर्जा अवरोध है। ऊर्जा अवरोध जिस प्रकार से आपके पेट भरने की क्षमता पर एक आरेख है कि इतनी रोटियां खा लोगे तो आपका पेट भर जाएगा। अब रोटी के अलावा आप चावल खाओगे तो कम रोटी खाओगे, इसलिए आप परेशान मत होना बच्चा। नहीं बोले सर हम तो रोटी खाते नहीं, चावल पे बताओ। चावल पे आप समझ, समझ लेना कि एक थाली भर एक, मतलब जितना भी बोलते हो आपके गाँव में, हमारे गाँव में तो भैया एक टटिया बोल देते हैं, समझ रहे हैं? तो एक थाली आप समझो, थाली मत समझ रहे हो ना, एक थाली चावल, एक थाली चावल खाने की क्षमता सब। अरे भैया कुछ लोग मान लीजिए एक किलो चावल खा लेते हैं, कुछ लोग डेढ़ किलो चावल खाएं, कुछ लोग आधा पाव खाते हैं, कुछ लोग मान लीजिए दो पाव चावल बना के उसको खाते हैं। तो ये चीज़ होती है। तो एक थाली चावल खाने की क्षमता, तो यही चीज़ है ना, ये थाली भर चावल को क्रॉस करेगा भाई। इस ये जो व्यक्ति है ना, इसके पास कुछ एनर्जी था, लेकिन कुछ एनर्जी और लेगा ये, तभी ये इस अवरोध को पार कर सके। और जैसे ऊर्जा अवरोध को पार करा तो भैया वो सीधा उत्पाद में बदल जाता है, कुछ नहीं है। तो इसको हम कुछ ना कुछ एनर्जी देते हैं। तो यहां से यहां तक ये जो ग्राफ बना कि भाई साहब इसको हमने यहां तक पहुंचाया, कब, जब हमने ऊर्जा दी, इसलिए इसको सक्रियण ऊर्जा नाम दे दी। तब ये देहली ऊर्जा को बराबर हो जाता है। देहली ऊर्जा का मतलब अणु के पास ऊर्जा और सक्रियण ऊर्जा दोनों का योग ही देहली ऊर्जा कहलाता है, जिसे हम यहाँ पर ऊर्जा अवरोध या ऊर्जा रोधिका के नाम से भी जानते हैं कि यहाँ तक ऊर्जा जब तक नहीं पहुंचेगी ना तब तक काम होने वाला नहीं है, ध्यान रखो। तो भाई ये जो टोटल एनर्जी है, टोटल एनर्जी वो देहली ऊर्जा कहलाती है बच्चों। और जो हम अणु को बाहर से देते हैं, जो अणु की आवश्यकता होती है, उस ऊर्जा को हम सक्रियण ऊर्जा कहते हैं। तो सक्रियण ऊर्जा चीजें क्लियर हो गई बच्चों। क्वेश्चन पूछा जाता है इसलिए आप लोगों के लिए ये सब, सब लाता हूं भाई, एक एक टॉपिक मैं क्लियर करता हूं। दूसरी बात, देहली ऊर्जा की परिभाषा, ऊर्जा की वह न्यूनतम मात्रा जो अभिकारी अणुओं के पास आवश्यक रूप से होने चाहिए जिससे उनके टक्कर, प्रभावी हो सके और अर्थात टक्करों के फलस्वरूप रासायनिक परिवर्तन हो सके। ये टक्कर का मतलब समझ रहे ना, दो परमाणु आपस में टकरा गए, दो अणु आपस में टकराते हैं तभी एक दूसरे से क्रिया करते हैं। तो टोटल एनर्जी सक्रियण ऊर्जा मतलब जो हम बाहर से देते हैं, लेकिन देहली ऊर्जा जो है ना, तो अणु के पास कितना ऊर्जा है और हमने कितना दिया, उन दोनों का योग आपका देहली ऊर्जा कहलाता है। तो यहां पर एक संबंध भी यदि पूछा जाए कभी कि देहली ऊर्जा बराबर क्या आएगा, तो जो सक्रियण ऊर्जा हमने दिया और अभिकारक अणुओं की जितनी औसत ऊर्जा, उन दोनों का योग आपका क्या कहलाता है, देहली ऊर्जा। या कि जब सक्रियण ऊर्जा निकालोगे तो इस देहली ऊर्जा में अभिकारक को आप घटा दोगे, तो सक्रियण ऊर्जा बराबर देहली ऊर्जा माइनस अभिकारक के अणुओं की औसत ऊर्जा। ये चीजें हैं बच्चों। तो चीजें क्लियर हो गई ना।
सक्रियण ऊर्जा और देहली ऊर्जा में संबंध, ये आपका क्वेश्चन बनता है और छोटा सा टॉपिक है। मुझे कोई गम नहीं है बच्चों की कितने लोग पढ़ते हैं, बस इतना चाहता हूं चार लोग भी पढ़ते हो आप लोग, लेकिन विधिवत पढ़ो। बस मेरा उम्मीद यही रहता है कि आप लोग जितने भी इस चैनल को फॉलो कर रहे हैं, जितने इस चैनल पे आकर पढ़ाई कर रहे हैं, उनका एक भी टॉपिक छूट ना पाए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और हमेशा कहता हूं बच्चों, एक छोटा सा अमाउंट चार्ज रहता है नोट्स के लिए। कंटेक्ट नंबर है छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। इस नंबर पर आप कंटेक्ट करके नोट्स ले सकते हैं प्रॉपर रूप से। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।